क्यारफ linear equations into variables को हम लोग कम से कब तीन तरह से solve कर सकते हैं आज हम लोग डिसकस करेंगे elimination method से elimination method में आपको या तो x या y वाले term को cancel करना होता है यह question 0.5 x plus 0.7 y is equal to 0.74 0.3 x plus 0.5 y is equal to 0.5 अब इसमें हमको किसी एक को eliminate करमा है किसी को भी कर सकते हैं यहाँ पर अगर हम x वाले term को eliminate करेंगे तो इसका निया भ्याद रखिए कि दोनो equation की x का जो coefficient होगा सिर्फ उसको transfer करके multiply करते हैं जैसे इसको हम multiply करेंगे इसके वाले coefficient से equation number 2 के coefficient से 0.3 और दूसरे equation को multiply करेंगे पहले वाले equation की x के coefficient से 0.5 आप इसको multiply करेंगे 3 x 550 और यहाँ पर एक और एक तो दीजित के बाद देस्ट वाल होगा 2 रिखेंगे और फिर दूसरे वाले equation को 5 से multiply करेंगे तो 5 x 3 15 होगाने की 0.15 x और प्लस 5 x 5 25 मतलब 0.25 y is equal to 5 5 25 0.25 अब इसको subtract करेंगे साइन चेंज करेंगे माइनस माइनस और यह माइनस यह एक वालक तर्म कैंसल हो जाएगा अब यहाँ 0.21y-0.25y तो यह साइन माइनस में होगा क्योंकि 25.25 बाद है तो यह आ जाएगा 0.04y is equal to इसको subtract करते हैं 0.25 नतलब 250 और फिर 0.222 8 हो जाएगा 42 हो जाएगा 0.0 इस प्रकार से यह 0.028 और लोकि यह 0.25 greater है इसलिए यहाँ पर minus देंगे minus cancel करते हैं therefore y is equal to 0.028 divided by 0.04 यहाँ पर इस 0 देखे decimal इसका cancel कर देते हैं 28 by 40 यह 7 से cancel हो जाएगा 7 और यहाँ पर 10 इसका हो जाएगा 0.7 इसका y कर जाएगा भैज हो है अगे भैजो किसी भी equation में हम सर्से चूट कर देंगे पाइदा वला equation लिखते हैं from equation 1 from equation 1 यह equation 1 था और यह equation 2 था तो equation 1 में हम लोग लखेंगे 0.5 into x plus 0.7 into y is equal to 0.74 अब यह y का यह value 0.7 substitute करेंगे तो यह solve करते हैं 0.5x plus 0.7 और y का value 0.7 तो 0.7 into 0.7 is equal to 0.74 0.74 that implies 0.5x plus 7749 हो जाएगा लेकिन decimal होगा और 0 होगा is equal to 0.74 that implies 0.5x is equal to 0.74 और यह minus हो जाएगा 0.49 इसको subject करते हैं 49.5 हो जाएगा और यह यहाँ पर 62.0 therefore x is equal to 0.25 by 0.5 यहाँ पर यह 0 देखे जैसन को कैसे करते हैं 5 से 10 और 5 से 5 इसका अंतर यह value 0.5 तो हमारा solution होता है x का value 0.5 और y का value 0.7 और यही इसका answer होगा प्रिय व्या थक्राव को जा लोड़ देद़ आराग spor माइए नह को ऑमार I